हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है भारती और मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। वैसे तो हमेशा ही मैं आपको thank you बोलती हूँ क्योंकि आप अपना कीमती समय निकालकर मेरे वीडियोस को देखते हैं, जिससे मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। लेकिन आज बहुत ही खुशी हो रही है और स्पेशली बहुत ज़्यादा दिल से thank you बोलना चाहती हूँ आप सभी को, क्योंकि पिछले दो दिन में हमारे चैनल पे फिफ्टी थाउजेंड सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो गए हैं, जो कि बहुत ही खुशी की बात है। और इसी तरह से आप आगे भी अपना ट्रस्ट मुझ पर बनाए रखिएगा और मैं प्रॉमिस करती हूँ कि हमेशा नए नए और यूज़फुल कंटेंट आपके साथ लाती रहूँगी। और आज का वीडियो भी होने वाला है बहुत ज़्यादा यूज़फुल, क्योंकि आज कुछ प्रोडक्ट्स का रिव्यू आपके साथ करूँगी जो कि हमारे डेली लाइफ को बहुत ही ईजी बना देते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। हम अपने घरों को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए, व्यवस्थित करने के लिए फर्नीचर वगैरह बनवाते हैं, लेकिन कई बार उसके ऐसे कॉर्नर्स रहते हैं जो हमेशा हमें लगने का डर रहता है, स्पेशली छोटे बच्चों को तो खासकर ये कॉर्नर्स वगैरह कई बार लग जाते हैं। तो ये है corner guard. इसकी हेल्प से अगर हमारे घर में कोई फर्नीचर हमने परचेज़ किया है और बनवाया है तो उसके जो भी कॉर्नर्स होते हैं, एजेस होते हैं, उसको ये कवर कर लेता है। ये काफ़ी थिक है तो इसके चलते अगर हम उससे टकरा भी जाते हैं गलती से, या काम करते समय हमारा हाथ वहाँ लग जाता है या फिर हमारे हेड पे लग जाता है, तो ये अच्छे से इसको कवर कर लेता है ताकि हमारे अगर स्किन पे लग भी जाता है, हाथ पे लग भी जाता है तो हमारा हाथ चोटिल नहीं होता है। और बच्चों के लिए तो ये बहुत ही यूज़फुल है। ऐसे टीवी यूनिट या फिर कबर्ड, कैबिनेट्स या फिर ड्रेसिंग टेबल, कई सारे कॉर्नर्स ऐसे होते हैं जहाँ पर गोलाई नहीं होती है, ये इस तरह से शार्प होते हैं, तो वहाँ पर हम ये लगाकर और इस तरह से हमारी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। ये छोटी-छोटी चीज़ें अगर हम ध्यान रखते हैं तो हम बहुत ही केयरफुली हमारे घर को संभाल सकते हैं और कोई भी दुर्घटना होने से बच जाती है। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वैसे तो हम घर को क्लीन करने के लिए बहुत सारे टूल्स और ब्रशेस का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन आज एक बहुत ही यूज़फुल आपके साथ इस तरह का डस्टर शेयर कर रही हूँ जिसका हैंडल बहुत ही लॉन्ग है और ये वहाँ भी सफाई कर सकता है जहाँ पर हमारा हाथ आसानी से नहीं पहुँच पाता है। तो ये देखिए, इस तरह से एक बहुत ही बढ़िया माइक्रोफाइबर क्लॉथ्स का ये बीट्स वाला बना हुआ है डस्टर, जो कि बहुत ही सॉफ्ट है और डस्ट को बहुत ही अच्छे से अब्सॉर्ब कर लेता है। सबसे अच्छी बात है इसको हम मूव कर लेते हैं ताकि हम उन कॉर्नर्स पर भी अच्छे से सफाई कर सकते हैं जहां पर हमारा हाथ अच्छे से नहीं पहुंच पाता है। स्पेशली फ़ैन पे या फिर एसी के ऊपर वाला भाग जो है बहुत ज़्यादा गंदा रहता है और घर में कितनी भी सफाई करने के बाद मच्छर वगैरह रहते हैं तो हमें लगता है अरे ये इतने सारे मच्छर हो क्यों रहे हैं जबकि हम इतनी सारी सफाई करते हैं। एक्चुअली कई कॉर्नर्स ऐसे होते हैं जहाँ पर हमारा हाथ या फिर हमारा ध्यान जाता ही नहीं है। ये छोटा सा इसमें अटैचर दिया हुआ है ताकि अगर हम छोटी जगह पर ऐसे सफाई करते हैं जहाँ पर हमारा हाथ इजीली चला जाता है कम एरिया में, तो वहाँ पर हमें लंबा वाला हैंडल ये जो है अटैच करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर हम ऊपर वाले एरिया पर सफाई करते हैं, जैसे फ़ैन हो गया या फिर ऊपर फॉल सीलिंग बनी हुई है, एसी हो गया या फिर ऊपर कुछ कबर्ड्स वगैरह बने हुए हैं, टीवी यूनिट के ऊपर हम सफाई कर रहे हैं, तो इस तरह से हम फिक्स करके इसको अटैच करके और बहुत ही लंबा हैंडल वाला डस्टर रेडी करते हैं और इसको हैंग कर सकते हैं आसानी से कहीं भी यूज़ करने के बाद। तो देखिए पंखे के ऊपर हम सफाई कर रहे हैं, कितनी इजीली हमने इसे एल शेप में इस तरह से मोड़ लिया है और आप देख सकते हैं विद इन अ मिनट कितनी अच्छे से इसने सफाई कर ली और बहुत ज़्यादा डस्ट जमी हुई रहती है। यहाँ पर मच्छर वगैरह जो है ना चिप चिप आ, आ, करते रहते हैं, चिपके रहते हैं। तो इस तरह से हम बहुत ही अच्छे से अपने घर को सफाई कर सकते हैं। तो इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर कोई भी प्रोडक्ट आप लेना चाहते हैं ना तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे, देख लीजिएगा, वहाँ पर सभी चीज़ों के लिंक मैं डाल देती हूँ। हाँ, लेकिन एक बार ये ज़रूर कहूँगी कि आप एक बार ऑफलाइन भी कंपेयर कर लें। मुझे ऐसा लगता है कि जहाँ से भी चीज़ हमें रीज़नेबल मिल जाती है वहाँ से परचेस कर लेना चाहिए। तो ये तो थे कुछ क्लीनिंग के टूल्स और ब्रश वगैरह और corner guards जो कि आप यूज़ कर सकते हैं घर में अच्छे से घर को मेंटेन करने के लिए। तो चलते हैं कुछ हेयर केयर की तरफ और स्किन केयर की तरफ। तो कोशिश करती हूँ कि बालों में कम से कम कुछ भी केमिकल लगाऊं, लेकिन शूटिंग के दौरान या कोई घर में फंक्शन होता है या फिर पेरेंट्स मीटिंग में जा रहे हैं तो आगे आगे देखिए कितने सारे बाल सफ़ेद हो रखे हैं और कई बार वेदर वैसा रहता है कि हिना वगैरह लगाना पॉसिबल नहीं होता है। तो मैं कम्प्लीटली ट्रस्ट करती हूँ लॉरियल के इस डार्क ब्राउन जो कलर है वो मैं लगाती हूँ हमेशा। मैट्रिक्स का और लॉरियल का सेम ही ब्रांड रहता है, इनके वेरिएंट हैं दो, और इसमें ये डेवलपर यूज़ होता है, कंघी यूज़ होती है, पार्टीशन जिससे हम करते हैं स्कैल्प का, और दूसरा ये रहता है कलर, और एक ब्रश चाहिए रहता है, एक बाउल चाहिए रहता है। इन सभी के लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और डिटेल भी दे दूंगी कि क्या-क्या सामान हमें कलर लगाने के लिए चाहिए रहता है।
तो देखिए, कोई भी कलर हम लगाते हैं ना, उसका रेशो अलग अलग रहता है। तो ये जो लॉरियल का है, इसमें रहता है one is to one point five का रेशो। मतलब अगर हम मान के चलिए एक ढक्कन अगर हम कलर लेते हैं तो हमें डेढ़ ढक्कन हमें लॉरियल का ये जो डेवलपर है वो लेना रहेगा। जस्ट इसको मिक्स करते हैं और लगा के इस तरह से कंघी से स्प्रेड कर लेते हैं तो जो छुपे हुए बाल हैं बीच बीच के, वहाँ भी अच्छे से ही कॉम हो जाता है। कलर लगाने के बाद हमें इसको लगभग 40 मिनट्स तक रखना है, जो कि अगर आप परचेस करते हैं ना इस ट्यूब वगैरह को, तो उसमें सारे डायरेक्शंस जो है वो लिखे रहते हैं कि किस तरह से कितना मिक्स करना है, कितनी देर लगाए रखना है। थोड़ा सा स्प्लिट एंड्स पे भी मैं लगा लेती हूँ, क्योंकि कलर जब लगाते हैं और उसको वॉश करते हैं ना तो आप अलग ही नरिश अपने बालों को पाते हैं। और इतना बेहतरीन कलर है, लगभग मैं पाँच छः सालों से यूज़ कर रही हूँ और मेरे घर में भी हस्बैंड यूज़ करते हैं, तो कोई भी साइड इफ़ेक्ट इसका नहीं है। और देखिए कितने अच्छे से कलर हो गया है। तो जैसे मैं हमेशा ही आपके साथ ये चीज़ें शेयर करती हूँ कि हमें हर चीज़ों को ध्यान देना है, तो कई बार ना हम महिलाएं क्या करते हैं कि पूरा घर का काम करते करते, जिम्मेदारियां निभाते निभाते अपने आप को ही कहीं इग्नोर करने लगते हैं। लेकिन हमें हमेशा अपना ध्यान रखना है, सिर्फ इसीलिए नहीं कि हम सुंदर दिखें, अच्छे दिखें, नहीं, ये सब चीज़ें हमारा मनोबल, हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए भी बहुत हेल्पफुल हैं। हमें छोटी सी छोटी चीज़ों के लिए भी अपने शरीर की, अपने बालों की भी केयर प्रॉपर करनी है ताकि हमारा आत्मविश्वास हमेशा बना रहे। क्योंकि ये एक कॉमन सी चीज़ है कि जब हम अपने आप को बहुत ही बेहतर, हमेशा सही, सुंदर पाते हैं तो हमारा जो मन है वो खुश रहता है। और जैसे ही हमारा मन खुश होता है, हम अच्छा फील करते हैं ना, तो हमें काम करने की बहुत बहुत सारी एनर्जी आती है। क्योंकि एक महिला के ऊपर आप रिलेट कर पाते होंगे कि बहुत सारी जिम्मेदारियां रहती हैं अपने बच्चों की, घर की, और अगर प्रोफेशन में है या फिर जॉब में है तो डबल जिम्मेदारी। तो घर में जब भी फ्री टाइम रहता है, मैं अपने हैंड्स की और फुट की बहुत ही अच्छे से केयर करती हूँ। उसमें शामिल है स्क्रबिंग, थोड़ा सा क्रीम से मसाज और जेल से मसाज, और लास्ट में मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगाना है ताकि स्क्रब जो है थोड़े से पोर वगैरह को ओपन कर लेता है और अच्छे से हमारे हाथ जो है बाद में हम मॉइस्चराइज़ कर पाएँ। तो इस तरह से बहुत ही अच्छे से हम हर चीज़ की ध्यान रखते हैं, हमारे बालों का, हमारी स्किन का, तो हमें काफ़ी अच्छा लगता है। वैसे तो हर दिन अलग रहता है, कभी कोई लाइफ के चैलेंजेस, कभी कुछ, कभी बच्चों की पेरेंट्स मीटिंग, कभी उनके एग्ज़ाम्स, लेकिन अक्सर जो डेली रूटीन रहता है उसमें ये रहता है कि सफाई वगैरह होने के बाद मैं नहा वहा के पूरा रेडी होके अच्छे से थोड़ा सा मेकअप भी कर लेती हूँ, क्योंकि कुछ टाइम पहले ऐसा हो गया था कि बस लोअर टी शर्ट गाउन में रहना, तो उससे ना हमें बहुत ही लेजीनेस सा फील होता है। लेकिन अब मैं कोशिश ज़रूर करती हूँ कि अपना एक रूटीन फ़िक्स कर लूँ। हाँ, ये हमेशा फॉलो नहीं हो पाता है, मैं मानती हूँ कि कई सारी चीज़ें रहती हैं तो एक नियम से हमें एक ही काम नहीं कर पाते हैं, लेकिन कोशिश ज़रूर करती हूँ कि जितना भी हो पाए थोड़ा सा तैयार ज़रूर होएं, लिपस्टिक लगाएं, अपने आप को अच्छा देख के ना बहुत अच्छा लगता है। और उसके बाद थोड़ी सी पूजा पाठ वगैरह की तैयारी स्टार्ट हो जाती है। रोज़ बहुत ज़्यादा पूरा प्रॉपर तरीके से तो नहीं कर पाती हूँ, लेकिन हाँ, मेरे ठाकुर जी के साथ समय बिताना मुझे बहुत अच्छा लगता है। और कहीं ना कहीं ऐसा लगता है ना कि पूरा जो जितना भी मेरा स्ट्रेस है सब ख़त्म हो जाता है। यहाँ बैठ के, मंदिर में बैठ के एक बहुत अच्छी वाइब्स आती हैं। तो कोशिश करती हूँ थोड़ा समय यहाँ ज़रूर बिताऊँ। फिर जब बच्चे स्कूल से आ जाते हैं तो बस मेरे घर के जितने भी काम हैं ना उनको मैं एक तरफ रख रख देती हूँ और बच्चों को थोड़ा सा टाइम ज़रूर देती हूँ, क्योंकि वो हम पे ही डिपेंडेंट है। और कोशिश करती हूँ कि बच्चों के साथ एकदम बच्चा ही बन जाऊँ, क्योंकि ज़रूरी नहीं लगता मुझे कि हर समय उनको कुछ बस सिखाया जाए या नसीहत दी जाए, लेकिन उनके साथ जो छोटे-छोटे काम होते हैं ना, इस तरह से ऊटपटांग काम हम कह सकते हैं, तो उनको बड़ा मज़ा आता है ये सब करने में। और कहीं ना कहीं मेरी भी दिलचस्पी है आर्ट एंड क्राफ्ट में, तो कुछ ना कुछ तो मेरे टेबल पे ज़रूर मिलेगा, कुछ नया कुछ नया निकालती रहती हूँ। कभी लिप्पन आर्ट, कभी मंडाला आर्ट, कभी फैब्रिक पेंटिंग कर ली, कभी उसके साथ ड्राइंग कर ली, कभी मिरर वर्क कर लिया, तो उसको भी बहुत अच्छा लगता है। तो इस तरह से ना उसका भी टीवी, मोबाइल इन सबसे ध्यान हट के ना इन चीज़ों में उसको बहुत अच्छा लगता है। तो ये सब एक्टिविटीज़ भी घर में चलती रहती हैं। तो आज ना एक बॉटल थी खाली, उस पर मैंने सबसे पहले बेस कोट कर लिया और बेस कोट करने के बाद ना उस पर मैं करने वाली हूँ मिरर का वर्क और एक नई आर्ट जो कि है मोज़ाइक आर्ट। मोज़ाइक आर्ट के लिए जो पाउडर वगैरह है वो भी आपको ऑनलाइन मिल जाता है। इन सब की लिंक भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। ये अलग-अलग कलर में मिलता है। अभी मैंने फ़िलहाल वाइट पाउडर मंगवाया है। इसको सिंपल एक कटोरी में लेना है और थोड़ा सा इसमें पानी मिलाना है। इसमें ऐसी कंसिस्टेंसी बना लेनी है कि बहुत ज़्यादा ना गीली हो ना बहुत ज़्यादा थिक हो, कि आसानी से इस तरह से फैल जाए। आप देख रहे हैं इसे मैं हाथ से भी कर पा रही हूँ, कोई दिक्कत नहीं होती है। इसकी डिब्बी पर लिखा हुआ था कि 20 से 25 मिनट में सूख जाता है, लेकिन इसको सूखने में लगभग 1-2 घंटे लग गए। तो सूखने के बाद मैं स्क्रबर से इसका जो एक्स्ट्रा जो पेस्ट रहता है वो मैं हटा लूँगी, ताकि जो हमने मिरर लगा है वो अच्छे से उभर कर दिख पाएँ। और इस तरह से मोज़ाइक आर्ट हमारा रेडी हो गया है। तो बहुत ही अच्छा लग रहा था, कुछ नई चीज़ है, ट्राई ज़रूर करना चाहिए। अलग-अलग कलर्स में अवेलेबल है, तो आप भी ज़रूर इस तरह से चीज़ें ट्राई करें। जो भी अपनी मनपसंद, जो भी हमारी हॉबी होती है ना, सबकी अलग-अलग होती है, तो ये सब चीज़ें ट्राई ज़रूर करना चाहिए।
तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आपको आज का वीडियो ज़रूर हेल्पफुल लगा होगा और यदि आप ऐसे ही कंटेंट हमेशा देखना चाहते हैं तो मुझसे जुड़े रहिए। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक भी करें ताकि हमेशा ही आप ऐसे ही वीडियोस आगे भी देख पाएँ। आप चाहें तो इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं और ऐसे ही अपना प्यार मुझ पर बनाए रखिएगा ताकि हम आगे भी जुड़े रहें और इसी तरह की बहुत सारी बातें शेयर करें। और कोई भी आपको कमेंट करना हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझसे अपने वैल्यूएबल कमेंट शेयर कीजिएगा। जल्दी ही मिलते हैं किसी अगले इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक अपना बहुत सारा ध्यान रखिए। Thank you, take care and bye bye friends.